नमस्कार, आप देख रहे हैं JANBHAWANA TIMES, आपके साथ मैं हूं अंकिता। राजनीति में बयानों का दौर खूब चलता है। कई नेता तो बयानबाजी में सारी मर्यादाएं तोड़ देते हैं। देश के प्रतिष्ठित पदों पर बैठे लोगों के ऊपर भी ऐसी बयानबाजी कर जाते हैं कि फिर उनकी छीछा लेदर शुरू हो जाती है। ऐसा ही कुछ हुआ है मध्य प्रदेश में, जहां कांग्रेस के एक पूर्व विधायक राजा पटेरिया ने पीएम मोदी को लेकर कुछ ऐसा कह दिया कि अब उनके खिलाफ मामला दर्ज हो गया है। पीएम मोदी के खिलाफ उनका बयान देना महंगा पड़ गया है। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा के आदेश पर राजा पटेरिया के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। ये एफआईआर पन्ना के पवई थाने में दर्ज हुई है। दरअसल राजा पटेरिया का एक वीडियो वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में वो पीएम मोदी के खिलाफ अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल करते नजर आ रहे हैं, लेकिन ये मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है। पटेरिया का ये बयान 11 सितंबर को आया है। वो पन्ना जिले के मंडलम में कार्यकर्ताओं से संवाद कर रहे थे, तभी उन्होंने कहा, मोदी इलेक्शन खत्म कर देगा, मोदी धर्म जाति भाषा के आधार पर बांट देगा, दलितों का, आदिवासियों का और अल्पसंख्यकों का भावी जीवन खतरे में है। संविधान अगर बचाना है तो मोदी की हत्या करने के लिए तत्पर रहो, हत्या इन द सेंस हराने के लिए तैयार रहो। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि भारत जोड़ो यात्रा का ढोंग करने वालों की असलियत अब सामने आ रही है। मोदी जी जनता के दिलों में बसते हैं, मैदान में उनसे मुकाबला नहीं कर पाते, इसीलिए कांग्रेस के नेता मोदी जी की हत्या की बात कर रहे हैं। ऐसी चीजों को सहन नहीं किया जाएगा, कानून अपना काम करेगा। तो वहीं इस पूरे मामले पर मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि ये फांसीवादी मानसिकता वाला बयान है। कांग्रेस अब महात्मा गांधी वाली कांग्रेस पार्टी नहीं रही है, ये इटली की कांग्रेस बन गई है और सिर्फ इसी मुद्दे की क्यों बात की जाए। एक महीना पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष ने पीएम मोदी को रावण बताया, सोनिया गांधी ने मौत का सौदागर बताया। मामला तूल पकड़ता देख राजा पटेरिया ने अपने बयान पर सफाई दी है और एक वीडियो जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि जो वीडियो वायरल हो रहा है वो कार्ड वितरण के दौरान का वीडियो है। इस वीडियो में मोदी की हत्या की जो बात है वो गलत तरीके से बताई जा रही है। मैं गांधी को मानने वाला आदमी हूँ, मैं ऐसी बात नहीं कर सकता। इस खबर पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए JANBHAWANA TIMES के साथ। नमस्कार।